वीडियो देखने के बाद कॉमेंट करके बताएं आलिया भट को लड़की होगी या लड़का कॉमेंट करके जरूर बताएं दिसम्बर नहीं इसी महिने हो जाएगी आलिया भट की डिलीवरी जुनियर कपूर के आने की हो गई है सारी तयारी होने वाली मासी के जर्म दन पर ही गूंजेगी रालिया के बेबी की किलकाली जी हाँ यू तो जब से बॉलवुट के most adorable couple आलिया भट और अन्बीर कपूर ने अपने parents बनने की ख़बर सुनाई है तब इससे लोग उनके होने वाले बेबी का बेस सबरी से इंतिजार कर रहे हैं जा कपूर और भट परिवार भी छोटे महमान के आने की तयारी व्यों लगे हुए हैं वही अब हम आपके लिए ले आए हैं एक good news वैसे तो आलिया की delivery date के बारे में पहले भी कई ख़बरे आ चुकी है जुसमें बताया गया कि आलिया दिसम्बर के महिने में बच्चे को जन्म देगी लेकिन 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 अब आ गई है वो ख़बर जिसे सो नाव भी खुश हो उठेंगे बैया अब जूनियर कपूर के दुनिया में आने की तारीक जो सामने आ गई है latest media reports के मताबएक आलिया का baby 20 से 30 नवंबर के बीच पैदा हो सकता है खास बात यह है कि होने वाले बेवी के जन्म का उसकी होने वाली मासी यानि कि आलिया की बहन शाहीन भट से close connection होने वाला है क्योंकि 28 नवंबर को शाहीन का बोधे है और तब आलिया भी अपने बेवी को जन्म दे सकती है वैसे अगर यह वाकी सच हुआ तो कपूर और भट पैमली में double celebration का मौका होगा वैक खबर यह भी है कि आलिया रनवी ने बेवी की delivery के लिए मुंबाई के एचन प्रिलाइन्स hospital को पहले से ही बुक कर लिया है अस्पताल में उनका नाम अभी से ही register करवा दिया गया है और उनके नाम पर एक अमरा भी बुक हो चुका है वैर रनवी कपूर के पता और दिवंगा तभी नहीं था रिशी कपूर की जब तबेद खराब हुई थी तो उन्हें भी इसी अस्पताल में भरती कराया गया था उन्होंने अंतिम सास भी इसी hospital में ली आगो पता दे कि अप्रेल के महिने में शादी करने के बाद आलिया ने 27 जून को अपनी प्रेग्नेंसी का ऐलान किया था आक्ट्रस ने इंस्टेग्राम पर पती रनवी कपूर सांग्खियूट फोटो शेयर की थी पोटो में आक्ट्रस अस्पताल के बेट पर लेटी हुई नजर आ रही थी आलिया और अन्वीर के बेवी का इंतजार पूरा कपूर खांदान बेसबरी से कर रहा है नीटु कपूर दाधी बने के लिए एक्साइटेड है तो वही सोरी राजदार नानी बने के लिए कपूर परिवार में डिशी के जाने के बाद खुशिया आनी वाली है आलिया रनवीर कभी भी एक नए पीड़ी में शामिल होगा कपूर फैमली के चराग का स्वागत बहुत धूमधाम से होने वाला है वह इस समय प्रेगनिंट आलिया ने अपने काम से ब्रेक लिया हुआ है वो अपना खास ख्याल रख रही है रनवीर भी इस समय अपनी वाइफ को अकेले नहीं छोड़ना चाते है ऐसे में वो भी उनके साथ जाद से जादा टाइम स्पेंट कर रही है बता दे बीते दिनों ऐसी खबरे आई थी कि आलिया बेवी को जन देने के बाद कुछ वक्त बाद ही काम पर लोटिंगी तुरंबीर पेटर्नर लीफ लेकार घार पर ही बेवी का ख्या लखेंगे